भारत विविधताओं का एक ऐसा देश जहां सांस्कृतिक विविधताएं तो दिखती ही हैं, साथ ही साथ अगर हम जंगलों की बात करें तो ईस्ट वेस्ट हो, नॉर्थ साउथ हो, सभी जगह के species of plants and animals अलग-अलग होते हैं, एक दूसरे से काफ़ी भिन्न होते हैं।
बिल्कुल।
जंगलों की बात करते हैं हम, और अगर हम साउथ में एकदम एक्सट्रीम निकल जाए, हमें अंडमान निकोबार, वहाँ का फ्लोरा एंड फौना बाकी के इलाके से काफ़ी भिन्न है। बात करेंगे दोस्तों आज हम andaman cobra की।
अंडमान अक्षय भारत की एक ऐसी जगह है जिसको अंग्रेज़ों ने बहुत समय तक काला पानी के लिए इस्तेमाल किया। और जिस स्पीशीज़ की हम बात करने वाले हैं अंडमान में, NAJA Sagittifera, ANDAMAN cobra, ये एक ऐसी स्पीशीज़ है जिस पे शोध बहुत कम हुआ है। भारत में इतने प्रकार के सांप हैं, टू सेवेंटी फाइव प्लस स्पीशीज़ की हम बात करते हैं, जिन पे जिनमें बहुत सारे ऐसे सांप हैं जिन पे अभी प्रॉपर स्टडी नहीं हुई है। ये ये मैं मेन लैंड की बात कर, कर रहा हूँ। लेकिन अगर हम चले जाते हैं अंडमान में, जो ऑलमोस्ट पूरी तरीके से समंदर में है, और मेन लैंड के मुकाबले वहाँ की जनसंख्या, वहाँ का रख रखाव, वहाँ का जो पूरा सिस्टम है वो काफ़ी अलग है, और इसीलिए वहाँ के जंगल भी काफ़ी अलग हैं। समंदर के या कह सकते हैं आप समंदर में ही होने के कारण वहाँ का जो फ्लोरा एंड फौना है समंदर का, उस पर बहुत बड़ा इफेक्ट पड़ता है। NAJA Sagittifera पे ज़्यादा स्टडी इसलिए भी नहीं हुई है अक्षय, बिकॉज कहीं ना कहीं इसके बाइट केसेस बहुत ही कम है, इसका ऑकरेंस बहुत कम कम है। अंडमान में अभी भी जंगलों की स्थिति काफ़ी अच्छी है, तो ये उतना ज़्यादा ह्यूमन एरियाज़ में जो है आम नहीं है।
दोस्तों IUCN ने ANDAMAN cobra NAJA Sagittifera को एंडेंजर्ड घोषित किया हुआ है, इसलिए भी ये काफ़ी कम दिखते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल सही।
और इनकी अगर बॉडी स्ट्रक्चर की बात करें तो ये बहुत ज़्यादा लंबे नहीं होते, समवेयर अराउंड three three and half feet के आसपास होते हैं, लेकिन इनका जो गर्थ होता है, बॉडी की जो मोटाई होती है वो काफ़ी ज़्यादा होती है।
जी।
जैसा अभी आप इस वक्त फ़ोटो में देख रहे हैं दोस्तों, एक लोकल स्नेक कैचर है वहाँ के, उन्होंने इसे होल्ड किया हुआ है और आप इसे देखें तो आपको ऐसा फील होगा कि एक अडल्ट तो नहीं कह सकते, लेकिन जुवेनाइल किंग कोबरा को होल्ड किया हुआ है। बड़ा सा इसका हुड है और वैसी बॉडी इसकी दिख रही है।
पैटर्न्स। जी।
और एक ख़ास मार्किंग जो है हेपेटोलॉजिस्ट बताते हैं वहाँ के कि इसकी पूंछ में और बॉडी में अगर एक पर्टिकुलर एंगल से देखो तो आपको ए मार्किंग दिखती है, ए जैसा मार्किंग दिखती है।
जी जी जी।
उस कारण भी कहते हैं कि इसे थोड़ा सा अलग माना जाता है।
बिल्कुल।
और अगर बायोलॉजिकल कनेक्शंस या नियर नियरिटी की बात करते हैं तो ये काफ़ी क्लोज़ है नाजा कौथिया से, नाजा ऑक्सियाना से।
जी।
आ, अगर जीन्स की बात की जा रही है तो नाजा कौटिया मोनोसलेट कोबरा के काफ़ी क्लोज ये सांप सांप है। और एक ख़ास बात यह है कि ये भी अपने वेनम को स्पिट कर सकता है। इसको अंडमान स्पिटिंग कोबरा भी आ, कई जगह नाम जो है वो दिया गया है। लेकिन वैज्ञानिक मानते हैं कि आ, इसका जो जहर थूकने का तरीका है अक्षय, आ, वो इस प्रकार का नहीं है कि वो फ्यूचर में इवॉल्व होने की तरह दिख रहा है। इसके ऑपोजिट अगर हम कौटिया की बात कर, करते हैं, इससे पहले वाले वीडियो में हमने बताया था कि नाजा कौटिया का जहर थूकने का जो प्रकार है या जो आ, कह सकते हैं जो ताकत दिखती है या जो उसमें उत्साह दिखता है जहर थूकते वक्त, वो एक ख़ास साइड जो है इशारा कर रहा है कि ये आने वाले समय में इसको इम्प्रूव करने की तरफ ले जाएगा। लेकिन इसके केस में ना NAJA Sagittifera के, के केस में हम ऐसा नहीं कह कह सकते। वेनम की सिमिलैरिटी की भी अगर बात की जाए तो वेनम जो है इसका ना तो नाजा नाजा ना तो नाजा कौटिया से बहुत ज़्यादा मेल खा खाता है। थोड़ा थोड़ा सभी के कंपोनेंट्स आप बोल सकते हैं इसमें है, लेकिन इसका वेनम जो है वो अपनी तरह का यूनिक ही है।
स्टडीज़ काफ़ी कम है दोस्तों इसके वेनम पर, लेकिन जि, जितनी भी स्टडीज़ की गई हैं उसके मुताबिक इसके वेनम में साइटोटॉक्सिसिटी भी देखी जाती है और न्यूरोटॉक्सिसिटी भी देखी जाती है। अगर एनवेनमेशन के बाद पेशेंट्स में किस तरीके के सिम्टम्स आते हैं तो 10 से 40 प्रतिशत पेशेंट्स ऐसे होते हैं जो सीवियर नेक्रोसिस फेस करते हैं, जो कि इशारा करता है कि इसका वेनम जो है वो साइटोटॉक्सिन्स को कैरी करता है।
जी, वो जो हम थूकने वाली बात कर रहे थे।
लेकिन वहीं पर जी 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 जो आप स्पिटिंग की बात कर रहे हैं तो वो साइटोटॉक्सिन्स यहाँ पर शो करते हैं, करता है।
जी
लेकिन अगर हम उन्हीं पेशेंट्स में और डीपली स्टडी करते हैं जब सिम्टम्स में, तो more than 50 percent, somewhere around 58 percent के आसपास पेशेंट्स होते हैं जिनमें न्यूरोटॉक्सिसिटी ज़्यादा देखी जाती है, जिसमें फटीग, आंखों का बंद होना, drooling, drooling effect, respiratory failure, cardiac arrest, ये सारे जो न्यूरोटॉक्सिक वेनम के इफेक्ट्स होते हैं वो ज़्यादा देखने को मिलते हैं पेशेंट्स में।
जी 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 देखने को मिलते हैं। एंटीवेनम की एक स्टडी बताती है अक्षय कि पेशेंट्स को ट्रीट कर, करने के लिए या सब सब्जेक्ट्स के के ऊपर एंटीवेनम की जो स्टडी की गई थी, इंडिया से भी एंटीवेनम मंगवाया गया था और साउथ ईस्ट एशिया से एशिया से थाईलैंड से ना, नाजा कौटिया का मोनोवेलेंट एंटीवेनम लाया गया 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 था। और दोनों ही एंटीवेनम को जब टेस्ट किया गया ना NAJA Sagittifera के द्वारा एनवेनमेशन किए किए हुए सब्जेक्ट्स पे, तो कमाल का रिजल्ट निकल के आया। दोनों ही एंटीवेनम पूरी तरीके से फेल साबित हुए।
मीन्स दोनों ही एंटीवेनम ने सब्जेक्ट्स को आ, पूरी तरीके से तो नहीं कह सकते, लेकिन 40 टू 50 परसेंट भी ट्रीट नहीं किया। तो ये चीज़ बताता है कि वेनम में कितना ज़्यादा फ़र्क है इसके, और एनवेनमेशन के केसेस इसके ज़्यादा नहीं आते हैं, इस कारण से इसका मोनोवेलेंट एंटीवेनम तैयार नहीं किया जा सकता या नहीं हुआ है अब तक।
एक फ्रीलांस रिसर्चर है अमित, जैसा आप वेनम की बात कर रहे थे, तो उनकी स्टडी ये बताती है और वो कंक्लूड करते हैं, हालांकि ये कोई अप्रूव्ड थियरी नहीं है, लेकिन जैसा बंगरस जीनस में बंगरोटॉक्सिन एक कॉमन टर्म यूज़ किया जाता है क्योंकि एक पर्टिकुलर काइंड ऑफ प्रोटीन मिलता है, कोबरास के लिए कोब्रोटॉक्सिन यूज़ किया जाता है।
जी। हम्म। को को
ये मैं नाजा नाजा की बात कर रहा था, कोब्रोटॉक्सिन्स की।
जी।
और वैसे ही नाजा सेजिटिफेरा के लिए उन्होंने एक टर्म यूज़ किया सेजिटॉक्सिन्स, क्योंकि उसमें कुछ ऐसे टॉक्सिन्स मिले हैं, ऐसे कुछ प्रोटीन मिले हैं जो बाकी के नाजा जीनस जो भारत में पाए जाते हैं उनसे काफ़ी डिफरेंट है।
जी।
तो इस पर ऐसा क्या कुछ फर्दर स्टडीज़ में सामने आ सकता है कि इसका वेनम जो है, जैसा हमने पिछले वीडियो में बताया था कि मोनोकल्ट का जो वेनम है वो फर्दर स्टडीज़ में प्रूव हो सकता है, बहुत ही बेहतरीन मेडि-, मेडिकल यूज़ उसके निकल कर आ सकते हैं। तो क्या नाजा सेजिटिफेरा के वेनम के साथ भी कुछ ऐसा संभव है?
अक्षय, लास्ट कुछ समय में साइंटिस्ट का ध्यान जो है अंडमान आ, में रहने वाले स्पीशीज़ पे गया है, आ, जो कि एंडेमिक हैं, और इन पे रिसर्च वर्क बढ़ा तो है, लेकिन अभी काफ़ी रिसर्च इसमें होने बाकी हैं। और नाजा सैगिटिफेरा एक ऐसी स्पीशीज़ है जो आम तौर पे अब दिखती भी नहीं, एंडेंजर्ड हो गई है, और जंगलों में इनको ढूंढ पाना, इनको निकाल पाना अपने आप में एक चैलेंज है। जो बंदी दशाओं में जो सा, सांप हैं उन पे स्टडीज़ चल रही हैं, और हम सिर्फ ये उम्मीद कर सकते हैं कि आने वाले समय में इससे कुछ नए फैक्ट्स निकल के आएँ जो कि एनवायरनमेंट के लिए भी अच्छे साबित हों और इंसानों के लिए भी कुछ ये कमाल की बातें जो है वो लेके आएँ अपने साथ।
तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे the fourth cobra of India, Naja oxyana Caspian cobra. आज के वीडियो में इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।